Hello, a very good morning बच्चा party. This is the second part of fourth chapter Mr. Rabbit Plays A Prank. ये चैप्टर का ये सेकंड पार्ट है। हमने फर्स्ट पार्ट में देखा कि हमने अलग-अलग एनिमल्स जो है उनके बारे में हमने देखा कि किसकी क्या अलग है, किसी के पास किसकी क्या खासियत है। उसके बाद हमने तीन अलग-अलग एनिमल्स के बारे में यहाँ पर सीखा, जो ये पजल थी वो हमने सॉल्व की। उसके बाद हमने ये पूरा चैप्टर जो प्रैंक थी Mr. Rabbit Plays A Prank, वो हमने यहाँ पर देखा कि मिस्टर रैबिट्स कैसे जो व्हेल है और एलिफेंट है उन दोनों को कैसे उनके साथ प्रैंक करते हैं, कैसे उनको उल्लू बनाते हैं। तो ये पूरा चैप्टर यहाँ पर ख़त्म हो गया जो कि हमने पार्ट वन में कंप्लीट कर दिया है। उसके बाद हमने कीवर्ड्स भी देखे और उसके मीनिंग भी देखे। अब एक्टिविटी फोर से हमारा पार्ट फोर शुरू होता है। Activity four, find the sentences with the following phrases from the story, guess their meanings, then match A with B. अब यहाँ पर देखिए, ए के अंदर आपको यहाँ पर तीन अलग-अलग यहाँ पर फ्रेजेस दी गए हैं। जैसे कि फर्स्ट है प्लेज अ प्रैंक, तो ये वाला फ्रेज है वो स्टोरी के अंदर कहाँ पे आया है वो आपको ढूंढना है, और उसके सामने जो बी यहाँ पर दिखा हुआ है ये खाली जगह है, वहाँ पर आपको सेंटेंस लिखना है। Second, with all his might, with all his might ये फ्रेज है, तो उसने पूरे जोर से खींचा। हैव सम फन, तो यहाँ पर ये सारे फ्रेजेस दिए हुए हैं। जैसे कि पहला के फर्स्ट का आंसर हम लोग देखते हैं प्ले अ प्रैंक, तो क्या आएगा इसके अंदर, मिस्टर, जो कि चैप्टर का नाम भी है, Mr. Rabbit Plays A Prank, तो ये हम सामने लिख सकते हैं। और उसका मतलब क्या होता है कि मिस्टर रैबिट जो है वो प्रैंक कर रहे हैं। तो ऐसे ही आपको दो नीचे के दोनों है वो भी कंप्लीट करने हैं। Activity five, what happened when, write numbers one to eight in the space as they occur in the story. अब यहाँ पर हमारे पास एट सेंटेंसेस हैं, दो सेंटेंस ये आगे वाले पेज पर है और बाकी के जो छः सेंटेंस है वो पीछे वाले पेज पर है। तो आपको ये पूरी स्टोरी फिर से अच्छे से एक दो बार रीड करनी है और ये सारे सेंटेंस देखने हैं कि सबसे पहले इनमें क्या हुआ होगा। मैं एक बार ये सेंटेंस रीड करके आपको सुना देता हूँ। फर्स्ट सेंटेंस जो है, Mr. Rabbit asked for help to Mister Elephant and Mister Whale, कि मिस्टर रैबिट था उन्होंने दोनों से मदद मांगी। Second, Mr. Rabbit ran into the bushes and beat the drum, वो झाड़ियों में छुप गया और ड्रम बजाने लगा।
Mr. Rabbit tied another end of the rope around Mr. Elephant's trunk. Mister Rabbit थे, उन्होंने जो दूसरा एंड था रोप का वो एलिफेंट की ट्रंक से आसपास में बांध दिया था। Next Mr. Elephant and Mr. Whale talked about their size, कि वो दोनों ने अपनी साइज के बारे में दोनों बात कर रहे थे। Mr. Rabbit laughed a lot on seeing them fallen, और मिस्टर रैबिट बहुत ही हंस रहे थे उन दोनों को गिरता हुआ देख के। Mr. Whale and Mr. Elephant pulled each other with all their strength. Mr. Whale और मिस्टर एलिफेंट ने दोनों ने एक दूसरे को बहुत ताकत लगा के खींचा। Mr. Rabbit tied one end of the rope around Mr. Whale, कि मिस्टर वेल के आसपास में उन्होंने वो रोप का एंड था वो बांध दिया। Mr. Elephant fell over backward and Mr. Whale turn over in air. तो मतलब एलिफेंट था उसने बहुत ज़ोर से खींचा, गिर गया, और मिस्टर वेल है वो भी एयर के अंदर आ गए। मतलब ये लास्ट का है, तो सबसे लास्ट में हमने देखा था क्या होता है, Mr. Rabbit laughed and laughed and laughed, कि वो हंसता ही रहता है। देम फॉलन, कि उनको फॉल गिरता हुआ देख के, तो ये वाला लास्ट में आएगा। तो ऐसे ही आपको वन से लेके एट तक नंबर्स यहाँ जो आगे ये लाइंस दी हुई है उसके अंदर देने हैं, जो कि बुक में से देख के, जो बहुत ईजी है। ये ख़त्म करके फिर हम लोग आगे देखेंगे। B, answer the following questions. अब ये क्वेश्चंस हमें यहाँ पर पूछे गए हैं, उसके आपको आंसर अपनी नोटबुक में लिखने हैं। First question, what are the special physical characteristics of the animals of the story. ये स्टोरी के जो स्पेशल कैरेक्टर्स है, जो कैरेक्टर्स है, उनका फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है। तो फॉर एग्जांपल हम लेते हैं whale. So whale is the biggest animal in water, water के अंदर वो सबसे बिगेस्ट एनिमल है। सेकंड लेते हैं elephant. So elephant is the biggest animal on the land, कि वो दोनों बहुत ही बड़े एनिमल्स है, पर एक वाटर में है और दूसरा लैंड पर है। सेकंड क्वेश्चन है, why did the rabbit play a trick. Rabbit ने ट्रिक क्यों की, उसने ये प्रैंक क्यों खेला। तो क्या हम इसका आंसर लिख सकते हैं, the rabbit played a trick because he wanted to have some fun, कि उसको थोड़ा फन करना, थोड़ा मजा करना था, इसीलिए उसने ये ट्रिक की। Did Mr. Rabbit really have a cow. क्या मिस्टर रैबिट के पास सच में काव थी? अब इसका अंदर तो आप, आप ही बता सकते हो, क्या काव थी उनके पास? हम्म, नहीं थी। तो क्या आंसर आंसर आएगा, no, Mr. Rabbit really had, had not a cow, कि मिस्टर रैबिट थे उनके पास काव थी ही नहीं। Fourth, what happened when they pulled each other, कि उन्होंने जब एक दूसरे को खींचा, पुल किया, तो क्या हुआ।
तो इसका आंसर क्या आएगा? Mister Elephant fell over backward, जो मिस्टर एलिफेंट थे वो ऐसे वो पीछे गिर गए। And Mister Whale turned over in the air, और मिस्टर वेल थे वो ऐसे एयर के अंदर पानी में से बाहर निकल आए। मतलब दोनों ने एक दूसरे को खींचा तो कुछ भी हुआ नहीं, पर बीच रस्सी बीच में से बाद में लास्ट में टूट जाती है। Fifth, who was the strongest, Mister Rabbit, Mister Whale और मिस्टर एलिफेंट। अब ये तीनों में से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट आपको कौन सा लगा? ये आंसर आपको खुद को ही बताना है ना कि कौन आपको स्ट्रॉन्गेस्ट लगा इन सब में, रैबिट था, वेल या एलिफेंट। तो आप इसका आंसर बताओ और क्यों लगा वो भी आप नीचे यहाँ यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि ये मुझे स्ट्रॉन्गेस्ट लगा है और क्यों लगा है। Activity 6, read the sentences about the steps taken by Mister Rabbit. अब ये आपको सिर्फ रीड ही करना है। First, Mister Rabbit got a very long and a strong rope. सबसे पहले मिस्टर रैबिट ने क्या किया, एक लॉन्ग और स्ट्रॉन्ग रोप लाए। Second, Mister Rabbit bought a big drum and hide it in the bushes. कि मिस्टर रैबिट ने क्या किया, एक बड़ा सा ड्रम लिया और उसको झाड़ियों में छुपा दिया। Mister Rabbit asked Mister Whale to help him bring out the cows stuck in the mud. Mister Rabbit ने क्या किया, मिस्टर वेल की हेल्प मांगी, उनकी काउ जो है वो स्टक हो गई है, मड के अंदर चली गई है, इसीलिए हेल्प मांगी। उसके बाद Mister Rabbit pleased Mister Whale by saying that no one as strong as Mister Whale. और उसके बाद उनको थोड़ा वो बटर वटर भी लगाया, उनको तारीफ की उनकी कि आपके जितना तो ताकतवर कोई नहीं है। Mister Rabbit pleased next Mister Rabbit pleased Mister Elephant by saying that he is the strong and big. तो सेम ऐसे ही मिस्टर एलिफेंट को भी उसने कहा कि आप बहुत ही स्ट्रांग हो और बिग हो। Mister Rabbit asked both of them to pull the rope when he beat the drum. Mister Rabbit ने क्या कहा कि उन्होंने रस्सी खींची और रस्सी खींचने को कहा जब उन लोगों ने को ड्रम की आवाज़ सुनाई दी और वो ड्रम बजाए। अब इसके ऊपर से यहाँ पर हमें नीचे दो क्वेश्चन हैं, उसके आंसर देने हैं। Did you like the prank played by Mister Rabbit? क्या मिस्टर रैबिट ने जो ये प्रैंक की वो आपको अच्छी लगी? तो अगर लगी हो तो यस करना है और नो लगी हो तो नो। सो लिखना है अगर आपको पसंद है तो yes, I like the prank played by Mister Rabbit. Second question, what did you like most about Mister Rabbit? Mister Rabbit के अंदर आपको सबसे अच्छा क्या लगा?
ओके, तो इसका आंसर भी आप नीचे कमेंट में भी दे सकते हो और बता सकते हो कि आपको सबसे अच्छा क्या लगा Mr. Rabbit में। Mr. Rabbit क्या था, बहुत ही होशियार, क्लेवर था एकदम वो, तो आपको वो अच्छा लगा है या उसने उनके साथ प्रैंक की है, दोनों को ऐसे उल्लू बनाया, वो आपको अच्छा लगा है, वो आपको यहाँ पर बताना है। अब एक्टिविटी सेवन सामने के पेज पर, work in groups, collect some objects like pencil, erasers etcetera from all the group members and compare their sizes. क्या आपको क्या करना है, ग्रुप में बैठना है अपने फ्रेंड्स के साथ या अपने ब्रदर और सिस्टर के साथ, और पेंसिल और इरेजर जो है वो सब कलेक्ट करना है और उनकी साइज जो है उनको कंपेयर करना है। Use expressions like as long as, longer than, the longest, as big as, bigger than and the biggest. तो ये जो हमने चैप्टर के अंदर देखा कि ये सारे जो अलग-अलग कंपेरिजन्स थे वो किए हुए हैं, तो आपको भी यहाँ पर कंपैरिजन करना है। फॉर एग्जांपल हम पेंसिल ले लेते हैं कि दो पेंसिल है दोनों फ्रेंड्स की, तो वो दोनों सेम है, तो हम लोग कैसे लिखेंगे, pencil of Raju as long as Vijay, कि विजय और दोनों की सेम है। अगर किसी की लंबी है तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, longer than. Raju's pencil is longer than Vijay. And the longest, और लॉन्गेस्ट मतलब कि सबसे लंबी, तो हम क्या बोलेंगे, अगर दो तीन बच्चों के साथ में पेंसिल रखेंगे, and Pooja's pencil is the longest from all. Now activity two, read the following sentences about Laura and then answer the questions about her family. आपको ये पैराग्राफ रीड करना है, लॉरा का है, और उसके बाद उसके ये नीचे क्वेश्चन दिए हुए हैं, उनका आंसर बताना है। Hello, my name is Laura. अब ये लॉरा अपने बारे में बता रही है। I am eleven years old, मैं इलेवन ईयर्स की हूँ। This is my family, ये जो फोटो में आपको दिख रहा है वो उसकी फैमिली है लॉरा की। My mummy is taller than my dad, ये उसकी मम्मी है वो उससे टॉलर है, बड़ी है। My uncle Pablo is thirty five years old, जो इनके अंकल है पाब्लो वो थर्टी फाइव ईयर्स ओल्ड है। And my aunt Betty is thirty years old, और उनकी जो आंटी, आंटी है जिनका नाम बेटी है वो थर्टी ईयर्स ओल्ड है। They both shorter than mummy, वो दोनों मम्मी से छोटे हैं, मतलब ये उसके अंकल है और ये आंट है, ये फादर और ये mother. I also have a little cousin Bang Bang, और ये लिटिल कजिन भी है उसका जिनका नाम है Bang Bang. And he is older than my little sister, और वो मेरी लिटिल सिस्टर से थोड़ा बड़ा है।
So now answer the questions. अब आपको यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर देने हैं। Who is the tallest? सबसे टॉलेस्ट कौन है? अब ये लॉरा की फैमिली में देखिए, ये आपको दिख रहा है, तो सबसे टॉलेस्ट उसकी मम्मी है। मम्मी का नाम क्या था? यहाँ पर दिया हुआ है मम्मी, द मम्मी इज, तो यहाँ पर मम्मी का नाम नहीं है, अंकल आंट का ही है। तो हम लिखेंगे यहाँ पर Laura's mother is the tallest. जो लॉरा की मदर है वो सबसे टॉलेस्ट है। सिर्फ यहाँ हु लिखा है, वहाँ पे लिखेंगे Laura's mother is the tallest, और ये क्वेश्चन मार्क जो है वो यहाँ पे निकल जाएगा। Second question, who is the youngest? मतलब कि सबसे छोटा कौन है? तो सबसे छोटा कौन है उसके घर में? जो बैंग बैंग है ये भी थोड़ा बड़ा है, तो सबसे छोटा उसकी लिटिल सिस्टर है। तो हम क्या लिखेंगे? Laura's little sister is the youngest. Laura की जो लिटिल सिस्टर है वो सबसे यंगेस्ट है, और यहाँ पर भी क्वेश्चन मार्क निकाल देंगे। Next third question, is Laura's dad taller than her mummy? क्या लॉरा के डैड है वो उसकी मम्मी से टॉलर है? नहीं है, उसकी मम्मी टॉलर है। तो यहाँ पे क्या आएगा? No, Laura's dad is not taller than her mummy. Next, who is older? मतलब कि बड़ा कौन है, बेटी या पाब्लो? कौन बड़ा है, बेटी या पाब्लो? वो दोनों कौन है? उसके अंकल और आंट। तो बड़ा कौन है, ओल्डर कौन है दोनों में से? तो ये जो पाब्लो है वो थर्टी फाइव का है और बेटी है वो थर्टी की, तो बड़ा कौन हुआ? पाब्लो। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? पाब्लो इज ओल्डर, तो मतलब पाब्लो है वो उससे बड़ा है। तो यहाँ पर ये लोरा की फैमिली के बारे में है। अब हम पीछे के पेज पर जाएंगे। Activity eight, read the following articles and answer the questions about C D ROM and the books. Truly amazing ये उसका टाइटल है। और यहाँ पर भी एक एक्टिविटी दी हुई है जिसके अंदर आपको ये पैराग्राफ रीड करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए कुछ फोटोज़ है और नीचे क्वेश्चंस है, उसके हमें आंसर देने हैं। तो इस पैराग्राफ को आप ध्यान से सुनिए। All the information in the enormous encyclopedia Brita, Britannica now comes on one small disc. Which do you prefer, the CD ROM or the set of thirty books? Let's compare them. तो चलो हम इनको कंपेयर करते हैं कि जो एनसाइक्लोपीडिया है, आपने सुना होगा है ना, कि जिसके अंदर बहुत सारी डिटेल जानकारी, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम डिक्शनरी देखते हैं कि डिक्शनरी के अंदर हमें सारे वर्ड्स के मीनिंग पता चलते हैं। तो जो एनसाइक्लोपीडिया होता है वहाँ पर फ़ोटो के साथ आप बहुत सारी चीज़ें और डिटेल में सारे एनिमल्स के बारे में, इंसेक्ट्स के बारे में जान सकते हो। और ज़्यादातर इसके अंदर एनवायरनमेंट के बारे में और हमारे आसपास जो भी रिलेटेड है उसके बारे में होता है।
तो आप इन दोनों में अब देखेंगे प्रीफर क्या करेंगे, C D ROM. C D ROM आपको पता है सी डी आती है ना, वो सी डी या फिर सेट ऑफ थर्टी बुक्स। तो आप थर्टी बुक्स लेंगे या फिर सी डी लेंगे, तो दोनों को हम यहाँ पे कंपेयर करते हैं। The C D ROM is smaller and lighter than the books and it is cheaper. कि जो सी डी रोम है वो कैसा है, स्मॉलर है और लाइटर, वजन में भी हल्का है, than the books and it is cheaper. Books के आ, सिवा जो है वो एकदम सस्ता भी है। We think it's more interesting too because it has video and sound. हमें क्या लगेगा, वो इंटरेस्टिंग ज़्यादा लगा क्योंकि उसके अंदर वीडियो भी आता है और साउंड भी आता है। फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे देख लेते हैं कि अगर आपके पास आ, कोई बुक है या फिर आप यूट्यूब पे पढ़ोगे या फिर कोई बुक में पढ़ोगे, तो आप कौन सा अच्छा प्रीफर करोगे कि चलो भाई हम यूट्यूब में ही पढ़ लेते हैं, उसके अंदर हमें देखने को भी मिलेगा और सुनने को भी। तो आप क्या ज़्यादा प्रीफर करोगे कि हम यहाँ ऑनलाइन ही पढ़ाई करें। We think it's more interesting too because it has video and sound. You can hear animals, musical instruments and famous people talking. कि फेमस पीपल जो बातें कर रहे हैं वो भी हम देखने को मिल सकते हैं, एनिमल्स और म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी हम सुन सकते हैं। So some people may think the thirty books are good but we think the C D ROM is better. तो कुछ लोग ऐसा सोचते हैं कि भाई जो थर्टी बुक्स है हमें तो बुक्स ही चाहिए, वही अच्छा है, पर हम लोग क्या सोचते हैं कि सी डी रोम अच्छा है। What do you think? तो आप बच्चे लोग बताओ कि आपको क्या अच्छा लगा, कि थर्टी बुक्स अच्छी है या फिर सी डी रोम एक छोटी सी जो सी डी होती है वो अच्छा है। ओके, आप नीचे कमेंट में बताना। Now question answer, which is heavier? Heavier क्या था? तो हैवियर था वो क्या था? बुक्स थी। बुक्स, हाँ, बुक इज हैवियर, बुक जो है वो ज़्यादा हैवियर है। Second, which of the articles is more boring? कौन से आर्टिकल्स ज़्यादा बोरिंग होते हैं? तो यहाँ पर ऊपर से आपको आंसर मिल जाएगा। Third, are the books bigger than the C D ROM? जो बुक्स है वो सी डी रोम से बड़ी होती है? यस, बड़ी होती है। Yes, the books are bigger than the C D ROM. Fourth question, is the C D ROM more expensive than the books? जो सी डी रोम है वो बुक से, बुक से मोर एक्सपेंसिव, ज़्यादा पैसे वाले एक्सपेंसिव है? नहीं है। तो क्या आएगा? No, the C D ROM is not more expensive than the books. अब हम लोग एक्टिविटी नाइन करेंगे। Activity nine, weigh and measure different things you have at home. कि आपके घर पर जो अलग अलग चीज़ें हैं उनको मेज़र करो और उनका वजन करो। Write four sentences comparing their size, weight etcetera. One is done for you. एक यहाँ पर आपके लिए करके दिया हुआ है। तो ऐसे ही आपको अपने घर पर अलग अलग चीज़ों की साइज़ है, उसका वजन है, उससे कंपेयर करना है।
अब यहाँ पर एक एग्जाम्पल है, वो देखिए। My brother cycle is bigger than mine, कि मेरा जो ब्रदर है उसकी साइकिल मेरी साइकिल से बड़ी है। The ball I have is bigger than the one my brother has, मेरे पास जो बॉल है वो ज़्यादा बड़ा है मेरे भाई के पास है उससे। तो ऐसे ही एग्जाम्पल्स आपको बिगर वाले, कौन बड़ा है क्या छोटा है, तो ऐसे आपको बना के साइज़ और वेट के यहाँ पर लिखने हैं। यहाँ पर देखिए फॉर आपको अलग-अलग सेंटेंसेस लिखने हैं, फॉर और दूसरे नीचे मतलब कि टोटल एट सेंटेंसेस अलग-अलग लिखने हैं। फॉर एग्जांपल अभी मैं कुछ सेंटेंस आपको यहाँ पर बताऊंगा। I have a pencil which is longer than my brother, कि मेरे भाई से लंबी पेंसिल मेरे पास है। Second, Ronak's book is bigger than Yash, कि रौनक की बुक है वो यश की बुक से बड़ी है। My father's bike is smaller than my uncle's bike. तो ऐसी ही बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको आप अपने आसपास देखते हो, उनको यहाँ पर अच्छे से कंपेयर करके उसके सेंटेंसेस यहाँ पर कंप्लीट करने हैं। अब यहाँ पर activity ten, look at this pictures and compare them using the adjectives in the box. अब यहाँ पर तीन यहाँ पर पिक्चर्स दिए हुए हैं, देखिए तीनों पिक्चर्स, एक कार का पिक्चर है, एक एरोप्लेन का है और जो लास्ट वाला है वो साइकिल का है। तो आप इन तीनों को ये जो एडजेक्टिव्स दिए हुए हैं उनके मदद से आपको यहाँ पर नीचे सेंटेंसेस बनाने हैं और पीछे भी पूरा पेज दिया हुआ है तो हम यहाँ पर भी सेंटेंसेस बनाएंगे। ये देखिए यहाँ पर पूरा ब्लैंक दी हुई है, तो हमें ये दोनों जगह पर काम करना है। तो हम लोग अब यहाँ पर देखते हैं कौन कौन से वर्ड्स है। First one big, B I G, तो सबसे बिग कौन सा है, तो हम उसका वर्ड भी बना सकते हैं यहाँ पर बिग। तो बिग है एरोप्लेन, ओके। तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं aeroplane is bigger than the car, जो एरोप्लेन है वो बिगर है कार से। या फिर हम ऐसा भी लिख सकते हैं एरोप्लेन इज या फिर plane is bigger than the cycle, वो साइकिल से भी बड़ा है। या फिर एक और भी बिग से बन सकता है, car is bigger than cycle. उसके बाद एक्सपेंसिव, तो एक्सपेंसिव मतलब कि ज़्यादा महंगा, क्या महंगा होगा, एरोप्लेन है और कार। तो अब लिखेंगे एरोप्लेन इज वेरी एक्सपेंसिव, है ना। तो यहाँ पर सेकंड है car is very expensive than cycle, cycle से वो ज़्यादा एक्सपेंसिव है। उसके बाद fast, car is fast than cycle. Aeroplane is fast than car. तो ऐसे ही हमें ये अलग अलग जो वर्ड है उसके एडजेक्टिव्स है उसको हमें सेंटेंस में कन्वर्ट करना है और ये सारे सेंटेंस हमको बना के लिखने हैं। और आप अपने खुद के भी सेंटेंस बना सकते हो और इसके अंदर कंप्लीट कर सकते हो। ओके, सो थैंक यू। यहाँ पर हमारा ये पूरा चैप्टर जो कि था Mr. Rabbit Plays A Prank ख़त्म होता है। Thank you very much.